नील नदी के किनारे बसे आरामदेह और मैत्रीपूर्ण शहर Aswan शहर में आपका स्वागत है। न्यूबियन संस्कृति में बने मंदिरों, स्मारकों और अन्य पर्यटक आकर्षणों के साथ Aswan Africa के लिए प्राचीन मिस्र का प्रवेश द्वार कहलाता था।
हम लोग Aswan के High dam आए हैं, सबसे पहला स्पॉट देखने, जो लगभग 15 किलोमीटर दूर था मेरे होटल से। ये दुनिया का पहला सबसे चौड़ा डैम है।
यह फिलाई मंदिर है जो आइसिस, ओसिरिस और होरस को समर्पित है।
ये Nubian village में हम लोग आए हैं, Aziza house coffee restaurant shop. Yes, we need coffee.
Okay, welcome. Come here.
Yeah. बहुत ही खूबसूरत दृश्य है। चलाओ भाई, चलाओ चलाओ। ये Aswan जो है और दूसरा सबसे बड़ा टूरिस्टिक स्पॉट है। Aswan और लक्सर दोनों बराबरी मान सकते हैं। और वहाँ हम लोग अभी लैंड किए हैं सुबह 8 बजे कैरो से, बस लगेज का इंतज़ार कर रहे हैं बेल्ट पर। उसके बाद आज हम होटल ऑबलिस्क Nile river में रुकेंगे और वहीं से फिर देखते हैं कोई डे ट्रिप लेंगे, हाफ डे ट्रिप, और नहीं तो फिर खुद ही टैक्सी करके। ऊबर यहाँ चलती है, सबसे बड़ा फ़ायदा है ऊबर यहाँ चल रही है।
Aswan जो है, लक्सर और Aswan कैरो के बाद सबसे अच्छा टूरिस्ट स्टेशन माना जाता है। और कैरो से आने के दो तरीके हैं, जो नाइट ट्रेन चलती है जो $80 उसका स्लीपिंग ट्रेन का किराया है पर हेड, मतलब 6500 रुपये हुआ। और फ्लाइट अगर आप पहले बुक कराएंगे तो लगभग इतने में फ़्लाइट भी मिल जाएगी, लेकिन यह है कि एयरपोर्ट जाना पड़ता है। अब हम तो खैर फ्लाइट से आए हैं, सुबह की फ़्लाइट थी हमारी 6:40 की, अभी उतरे हैं, अब सीधे जा रहे हैं होटल। अर्ली चेक इन अगर आप रिक्वेस्ट कर लीजिए तो होटल वाले कर देते हैं, हमने अर्ली चेक इन रिक्वेस्ट कर लिया है। फेलुका जो जिसे मिस्र में एक नाव बोलते हैं, उससे नील नदी में अगर आप सैर करिए तो सैर करके करते समय आपको काफ़ी अच्छे शहर के दृश्य दिखाई देते हैं। दूसरी यहाँ पे फिली मंदिर है, वो हम ज़रूर जाएंगे देखने, सबसे प्राथमिकता हमारी वही है। तो होटल पहुँच के कपड़े चेंज करके हम सीधे पहले फिली मंदिर जाएंगे। और High dam और नूबिया विलेज, एक्चुअली Nubian सभ्यता इस एरिया में थी, egypt के जो ये एरिया है वो नूबियन सभ्यता पर आधारित है। तो एक Nubian village भी देखने जाएंगे, वो भी आपको दिखाएंगे हम।
फाइनली हम लोग आ गए अपने होटल ओबेलिस्क, और बहुत ही बेहतरीन होटल है ये। ये इसका रेस्टोरेंट है, क्योंकि अभी रूम तैयार हो रहा है, रूम तैयार हो रहा है इसलिए हम लोगों को टाइम लगेगा। आप ये देखिए, बिल्कुल हम नील नदी के किनारे, ये बेहतरीन दृश्य, बहुत ही अच्छा। ये इनके एक खुद का रेस्टोरेंट ये है जो शाम को चलती है विद डिनर। आज हमारा Aswan का बहुत थकान भरा टूर होगा, क्योंकि एक ही दिन में सारे मुख्य पर्यटक आकर्षण देखना है। कल सुबह 4 बजे हम चेकआउट करके Aswan से 285 किलोमीटर दूर abu symbel मंदिर जाएंगे। फिर वापस हमें Aswan आकर लक्सर क्रूज में 3 बजे दिन से पहले चेक इन भी करना है। हम लोग egypt में आज Aswan आए हैं और सबसे पहला हमारा स्टॉप है High dam. High dam के बारे में ये है कि ये दुनिया का पहला सबसे चौड़ा डैम है जिसकी लंबाई 2.1 किलोमीटर है, इसकी हाइट 111 मीटर है। और इस डैम को बनाने से सबसे बड़ा फ़ायदा ये हुआ egypt को कि इनकी जो पावर की समस्या थी वो सॉल्व हो गई, और दूसरी जो है बाढ़ यहाँ बहुत आया करती थी, बहुत ज़्यादा बाढ़, तो उस बाढ़ से बचत हो गई। अब बाढ़ सुनने को नहीं मिलता है। ये है डैम सामने, Aswan Egypt. Aswan का हमारे ये पहला है। अब इसके बाद हम जाएंगे philae temple. Philae temple काफ़ी मशहूर है और Nubian culture को भी हम दिखाएंगे आज। ये देखिए आप डैम। यह बांध राष्ट्रपति नासिर की प्रिय परियोजना और सबसे बड़ी उपलब्धि थी और इसका निर्माण सोवियत संघ से धन और तकनीकी सहायता के माध्यम से किया गया था।
ये हमको जो है लेमोजीन का ड्राइवर हमारे यहीं छोड़ गया है। यहाँ से अब हम जाएंगे philae temple. हमने लेमोजीन 4 घंटे के लिए किराए पे ली थी $45 में। अब फिर वो हमको 2:15 बजे यहाँ से पिकअप करेगा। philae temple जाने के लिए आपको मोटर बोट से जाना पड़ेगा और उसका philae temple का टिकट भी यहीं से मिलता है। ये हम बिल्कुल स्पॉट पे खड़े हैं इस समय। This is the main entry point. यहाँ से हमको टिकट मिलेगा। टिकट देखते हैं कितने का है।
टिकट ऑफिस ये आ गए हैं हम लोग। बिल्कुल वही जैसे बम्बई का वो है ना, कौन सा मज़ार एक, समझे, उस तरह से लग रहा है। और अब दो एंट्री टिकट थे, 100 इजिप्शियन पाउंड मतलब लगभग 350 रुपये का एंट्री टिकट था, जो philae temple जाने के लिए वो पेनोरमा था, घूम के बाहर से चले आइए। और मंदिर के अगर अंदर जाना है आपको तो उसके लिए 700 रुपये का टिकट। तो हमने 700 का टिकट लिया है क्योंकि हम मंदिर के अंदर भी हमें जाना है। बड़ी मुश्किल से <laughs> it started finally. और यहाँ बार्गेनिंग है, कोई फिक्स रेट हमें नहीं लगा। अब दो लोगों को लेके जाना है हम लोगों को। 250 इजिप्शियन पाउंड मतलब इंडिया के 900 रुपया।
Okay. Back.
हाँ, Mohammad कोरोसो, कोरोसो, Okay.
Asking before. Okay. Horoscope.
दोस्तों, हम इस समय फिलाई आइलैंड पर निर्मित फिलाई मंदिर जा रहे हैं। फिलाई का मंदिर आइसिस, ओसेरिस और होरस को समर्पित है। आइसिस के मंदिर का निर्माण 285 ईसा पूर्व से 221 ईसा पूर्व के बीच टोलेमी सेकेंड के शासन काल के दौरान हुआ था। मंदिर की दीवारों में आइसिस की मिस्र की पौराणिक कथाओं के दृश्य हैं जो ओसिरिस को वापस जीवन में लाते हैं, होरस को जन्म देते हैं और उसकी मृत्यु के बाद ओसेरिस को ममीकृत करते हैं।
हम लोग जो है philae temple ये पहुंच गए हैं। सिर्फ दो ही लोग हैं, बोट प्राइवेट बोट है। शेयरिंग बोट का असल में टाइमिंग है, आपके पास बहुत समय हो तब आप इंतज़ार कीजिए। तो फाइनली हम पहुंच गए हैं। ये आप एंट्रेंस है, ये बोट से हम लोग आए हैं, प्राइवेट बोट से। काफ़ी अच्छा सुंदर दृश्य है आसपास, बहुत अच्छा लग रहा है। Kiosk of Netambo, temple of art symphony, temple of Mandulis, Isis temple ये है। इधर से जाना है। अब हम परिक्रमा करने जा रहे हैं क्योंकि मंदिर के अंदर जाने का भी हमने टिकट लिया है।
दोस्तों, 16 एकड़ में फैला यह छोटा सा द्वीप अपनी सुंदरता के लिए प्रसिद्ध था और इसे मिस्र के मोती के रूप में जाना जाता था। ग्रेको रोमन काल के दौरान फिलाई की पवित्रता ने मिस्र के कई अन्य शहरों को पीछे छोड़ दिया। यह आइसिस के पंथ का केंद्र बन गया था, जिसे सैट काल 664 ईसा पूर्व से 525 के दौरान पुनर्जीवित किया गया था। टॉलमी सेकंड ने 285 ईसा पूर्व में आइसिस के मुख्य मंदिर का निर्माण शुरू किया। ओसिरिस का मंदिर एक पड़ोसी द्वीप बिगेह पर बनाया गया था। उनके पुत्र होरस का किले पर अपना खुद का भी एक मंदिर था। द्वीप पर अन्य संरचनाओं में दो न्यूबियन देवताओं मंडोलिस और अरसोनोटर के मंदिर भी थे।
वाह, हाँ, ये भी भाग गई, सब डर जा रहे हैं। ये टेम्पल ऑफ आइसिस है, आइसिस। क्या गजब का बना है भाई, ये बताओ। 2100 साल पुराना है, 2100 साल, 2100 वर्ष पुराना हो गया ये मंदिर, और इसको बढ़िया से मेंटेन कर रखा है, बहुत बढ़िया।
फिले Aswan के दक्षिण में स्थित था, इसीलिए नुबिया से प्रभावित था। आइसिस की पूजा मिस्र और न्यूबियन समान रूप से करते थे। उनकी जादुई शक्तियों के शानदार किस्से उस समय सुनाए जाते थे। यह Aswan के आम लोगों के जुबान पर है कि आइसिस ने अपने पति ओसिरिस का जीवन वापस ला दिया था और अपने बेटे होरस को एक मंत्र पढ़कर एक जहरीले सांप के काटने से बचा लिया था। आइसिस महान देवी थी। वह एक ही समय में देवी देवता और जादूगरनी थी। यह माना जाता था कि ओसिरिस के लिए बहाए गए उनके एक आंसू से बाढ़ आ गई थी। कॉप्टिक क्रॉस और दीवारों में उकेरे गए ग्रीक शिलालेख को देखिए, जो दिखाते हैं कैसे कॉप्टिक बिशप थियोडेर के तहत प्रारंभिक बीजान्टीन युग के दौरान मंदिर को एक ईसाई पूजा स्थल में बदल दिया गया था।
आइसिस का मंदिर रोमन काल के दौरान फलता फूलता रहा और जस्टिनियन 1 527 से 565 जो क्रिश्चियन एरा था के शासनकाल तक बंद नहीं हुआ। जस्टिनियन के शासनकाल के अंत में मंदिर को एक चर्च में परिवर्तित कर दिया गया था। दोस्तों, क्या आप जानते हैं नए Aswan बांध का निर्माण जब 1960 में शुरू हुआ तो यह मंदिर हमेशा के लिए जलमग्न हो गया था। जब 1970 के बाद उच्च बांध पूरा हुआ तो मंदिर फिर से उभर कर बाहर आए। यह पाया गया कि मंदिरों को काफ़ी नुकसान हुआ है, इसलिए उन्हें पास के अगिलका द्वीप के ऊंचे मैदान में हटाने का निर्णय लिया गया। सौभाग्य से मिस्र की सरकार और यूनेस्को ने मिलकर पूरे मंदिर को पत्थर दर पत्थर लगभग 50,000 पत्थर पास के अगिलका नामक द्वीप में स्थानांतरित करने के लिए काम किया, जहां हम आज इस समय मौजूद हैं।
भाई वाह, what beauty यार, क्या भाई, ओह 2100 साल पहले कैसे बनाया होगा ये, हैं क्यों? और रिवर के साथ
É o pé esquerdo que tá vivo.
यहाँ से निकलिए, देखिए खूबसूरत रिवर, ब्यूटीफुल।
सामने का मुख्य प्रांगण देखिए। बाईं तरफ फ्रांसीसी शिलालेख हैं जो नेपोलियन के अभियान और 1799 में जनरल देसाई वस द्वारा मार्बल केस की खोज के बारे में बताते हैं। प्रांगण के दोनों ओर आपको स्तंभावलियों के द्वारा सामने की संरचनाएं दिखाई देंगी। दाहिनी तरफ छोटी इमारत में पुजारियों के लिए कमरे बने हुए थे। हमने लगभग 72 देश घूम डाले हैं। अब बहुत रूइंस हमने देखे, टर्की में देखा, साउथ अमेरिका में देखा, लेकिन इतना जीवंत पुराना कोई मंदिर संरक्षित किया गया हो और जीवंत दिखाई दे रहा हो, बहुत कम देखा है। बहुत अच्छा लगा देख करके।
अब हम जा रहे हैं, हम लोगों ने philae temple देख लिया, अब हम जाएंगे Nubian village. Going back, ये लाइन लगी हुई है लंबी, ये मार्केट है पूरी।